Hello students, welcome to competition roof channel. Students, LT grade की आप सभी जानते हैं कि वैकेंसी जल्द ही आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो हमने उसकी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से प्रारंभ करवा दी है। मैं आप लोगों को पहली कक्षा में हिंदी साहित्य का सिलेबस उपलब्ध करवा चुकी हूँ और आपको बता चुकी हूँ कि कहाँ से कितने प्रश्न पूछे गए हैं, और वो जो मैंने सिलेबस प्रोवाइड करवाया है वो इस पेपर के अकॉर्डिंग और भी दो तीन पेपर का एनालिसिस करवाया है मैंने, तो उनके अनुसार वो सिलेबस बनाया है। और आप उसमें स्ट्रेटजी को भी मैंने बताया कि हिंदी साहित्य की क्या स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है। आज हम अपनी क्लास दो होगी, कक्षा दो होगी। अगर आप इस चैनल को फॉलो कर रहे हो, वीडियोस को फॉलो कर रहे हो, क्लास को अवेयर होके सुन रहे हो, अपना एग्जाम क्रैक करना चाहते हो, तो कमेंट बॉक्स में सबसे पहले यस लिखिए एक प्रेजेंटी की तरह कि आप प्रेजेंट हो और आपने क्लास को किया है। तो आज हमारी कक्षा दो होगी। कक्षा एक में हमने सिलेबस देख लिया, कक्षा दो में हम आज पहले क्या देखेंगे, पेपर को देखेंगे, आखिर पेपर का पैटर्न क्या है। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये जो है 2018 का पेपर है। मैं इसमें आप लोगों को जो है केवल हिंदी साहित्य आज हल करवाने जा रही हूँ। इसमें एक से तीस तक samanyaaddhyan के प्रश्न हैं और इकतीस से डेढ़ सौ तक आपके किसके प्रश्न हैं, हिंदी साहित्य के। तो विद्यार्थियों आप देख सकते हैं कि साहित्य आपका जो विषय है वो कितना ज़्यादा रोल प्ले करता है इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि यहाँ पर वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, जो यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में लिखा भी गया है। आइए देख लेते हैं हम हिंदी के किस प्रकार के प्रश्न यहाँ पे पूछे गए हैं, आपको कितनी डीपली तैयारी करने की आवश्यकता है। आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस सब्जेक्ट के इस विषय अनुसार में है जो है आपको इस पेपर के अनुसार आपको मटेरियल यहाँ पर उपलब्ध करवाऊंगी। इस पेपर की पीडीएफ भी मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला प्रश्न है, एकाक्षरी भाषा परिवार से क्या तात्पर्य है? तो ये है एकाक्षरी भाषा परिवार से क्या है, सेमेटिक हेमेटिक परिवार, ए इसका आंसर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक कौन है? तो आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक जो है सोस्यूर जी हैं। नेक्स्ट है, आधुनिक भाषाओं में किसका संबंध अपभ्रंश की पैशाची बोली से है? यहाँ बोलियों से हमेशा प्रश्न पूछा ही जाता है, तो इसका राइट आंसर है पंजाबी, तो इसका जो है सी आंसर हो जाएगा। गैल बैल आदि किस बोली की किस तरह की क्रियाएं हैं? तो ये भोजपुरी हैं और कौन सी है, भूतकालिक भाषा में है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं, कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? सबको पता ही है, हिंदी तो है ही, हिंदी की जो लिपि है वो देवनागरी है, साथ ही साथ मराठी की भी है। कमेंट बॉक्स में बताइए और किस किस की लिपि देवनागरी है। आपके दो तीन प्रश्न यहाँ से भी तैयार हो जाएंगे। चलिए, कौन सा कथन असत्य है? देखिए यहाँ पे असत्य डी है, बाकी सारे सत्य है, इनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। राजस्थानी भाषा का विकास पैशाची अपभ्रंश से हुआ है, तो पैशाची से इसका विकास नहीं हुआ है।
क व्यंजन के विषय में निम्न में से कौन सा सही है? तो क व्यंजन के विषय में अल्प प्राण है, अघोष है, स्पर्शी है और कंठ ध्वनि है। देखिए कंठ तो सबको पता होता है विद्यार्थियों, तालव्य वाला आप सबसे पहले काट देंगे कि कंठ है। और दूसरा इसमें अल्प प्राण और महाप्राण, ये भी आप लोगों को इजी होता है। इसका एक सूत्र मैंने आप लोगों को बता रखा है पहले भी, आगे भी उपलब्ध करवा दूंगी कि आपको अघोष के लिए क्या याद रखना है, 135 याद रखना है। जो भी अघोष वाले हैं ना वो 1 3 5, यानी जो पहले नंबर का है क है, खा को छोड़ देंगे, घ है, फिर 5 नंबर पे जो वो सारे किस में आएंगे, अघोष में आएंगे। ठीक है विद्यार्थियों, इस तरीके से शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से कुछ याद कर लेना है आपको। बाकी मैं वीडियो डिटेल में आप लोगों को उपलब्ध करवाऊंगी। भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है मागधी अपभ्रंश से, बी आंसर हो जाएगा। ड और ढ ध्वनियों के विषय में कौन सा कथन शुद्ध है? शुद्ध बोला है यहाँ पे, मतलब एक तरीके से सही है, शुद्ध के स्थान पर यहाँ होना चाहिए था कौन सा सही है, तो ये बी मूर्धन्य ध्वनियां हैं, ये दोनों उत्प्रेक्षित ध्वनियां हैं। देवनागरी में आ की बारहखड़ी का सुझाव किसने दिया था? तो ये काका कालेलकर जी ने दिया था। जिन ध्वनि की संयोग से शब्दों का निर्माण होता है उन्हें हम कहते हैं स्वनिम, डी आंसर हो जाएगा। विद्यार्थियों आप देख सकते हैं पेपर काफी टफ लेवल का पूछता है यूपी, तो आपको तैयारी बहुत अच्छी करनी पड़ेगी। उच्चारण की दृष्टि से श श स व्यंजन किस प्रकार के हैं? तो ये कैसे हैं, ऊष्म व्यंजन है, थोड़ी सी ऊष्मा लगती है इनको बोलने में। अंतस्थ में कौन से हैं, य र ल व। झांसी जालौन हमीरपुर में कौन सी बोली प्रचलित है? तो झांसी जालौन हमीरपुर की है बुंदेली बोली, ये आपको सबको याद रखना है। देवनागरी का विकास किस लिपि से हुआ? तो देवनागरी का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। नाटक को पंचम वेद किसने माना है? भरत मुनि जी ने माना है। अथर्व वैमलम्यम प्रसाद अर्थ की विमलता ही प्रसाद गुण है, यह किस आचार्य जी ने कहा? ये संस्कृत साहित्य से हम बेसिकली कह सकते हैं, वामन जी ने कहा, और हिंदी में भी ये काव्य शास्त्र से लिया गया है प्रश्न। भामह के अनुसार काव्य में कितने दोष है? देखिए विद्यार्थियों इसमें जो है अभी तक जो है आयोग ने कुछ भी क्लियर नहीं किया। वैसे भामह के अनुसार 10 दोष इन्होंने बताए थे, लेकिन वो ऑप्शन में दिया नहीं गया है। करुण रस को एकमात्र रस किसने माना है? करुण रस को एकमात्र रस भवभूति जी ने माना है। बिनु पद चले सुने बिनु काना, करे बिनु करम करे विधि नाना। यहाँ पर है विभावना अलंकार, जहाँ पर जो वस्तु नहीं है लेकिन फिर भी काम हो रहा है, जैसे कोई व्यक्ति बिना पैरों के चल रहा है, बिना कानों के सुन रहा है, तो वहां पर होता है विभावना अलंकार। मैं राज्य की चाह नहीं करूंगा, मैं जो तुम्हें इष्ट वही करूंगा, संतान जो सत्यवती जनेगी, राज्य अधिकारी वह ही बनेंगे। पंक्तियों में कौन सा छंद है? तो यहाँ पर कौन सा है विद्यार्थियों? इंद्रवर्जा छंद है। ठीक है, काव्य संसार के प्रति विद्यार्थियों इनमें भी काफी डाउट रहता है। अगर आपको कहीं इसका राइट आंसर यदि मिलता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर मुझे बता सकते हैं।
काव्य संसार के प्रति कवि की भाव प्रदान मानसिक प्रतिक्रियाओं की कल्पना के ढांचे में ढली हुई श्रेय की प्रेम रूपा प्रभाव उत्पादक अभिव्यक्ति है। काव्य की यह परिभाषा देने वाले विद्वान कौन है? बाबू गुलाब राय जी। विद्यार्थियों देखो, जिस प्रश्न में भी मुझे डाउट है या जिस प्रश्न का उत्तर मुझे कई पुस्तकों से भी नहीं मिला है, वो मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता दूंगी। आपको किसी क्लियर बुक में मिलता है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बाकी जो राइट आंसर मुझे मिल गए हैं और मैंने अपनी बार बार उत्तर प्रदेश की साइट पे भी देखा है, जो प्रश्नों के उत्तर मुझे आराम से वहाँ से मिल गए, वो सारे प्रश्न मैं आप लोगों को उपलब्ध करवा रही हूँ। आपकी तैयारी भी सही दिशा में होना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में मोस्टली क्या होता है, ऑप्शन गलत दे देते हैं आयोग, फिर उनका आंसर अलग मान लेता है तो और किताबों में अलग होता है, तो ये डिबेट्स उत्तर प्रदेश में थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। दोहा किस प्रकार का छंद है? तो दोहे का आंसर ये डी हो जाएगा, अर्ध सममात्रिक प्रकार का छंद है। उद्धव शतक की हमको लिखो है कहा, हमको लिखो है कहा, हमको लिखो है कहा, कहन कहन सब लगी में पुनरुक्ति द्वारा क्या बोध होता है? तो यहाँ पे भाव उत्कर्ष का बोध होता है। चलिए विद्यार्थियों नेक्स्ट देख लेते हैं हम जल्दी से। जिस धर्म साम्य के आधार पर बनाकर रूप में उपमान में एकता स्थापित की जाती है उसे का क्या कहा जाता है? वाचक कहा जाता है। रोमांच किस तरीके का अनुभव है? सात्विक अनुभव है, ए आंसर हो जाएगा इसका। चलिए नेक्स्ट है, अद्भुत का यहाँ पे स्थायी भाव दिए है, एक तरफ रस दिए, एक तरफ उनके स्थायी भाव। तो अद्भुत का स्थायी भाव क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे? पहले तो हम देखो जो आपको इजीली आता है, जैसे वीर रस का स्थायी भाव वीर में हमेशा उत्साह व्यक्ति को होता है, रौद्र में हमेशा क्रोध होता है, ठीक है। करुण रस किसका होता है? शोक रस का होता है। तो एक ही बचा अद्भुत का विस्मय हो गया। इस तरीके से आप देख सकते हैं। हिंदी में अनुस्वार किस ध्वनि का सूचक नहीं है? तो विद्यार्थियों यहाँ पर हो जाएगा य। यहाँ पर आप लोगों को ये याद रखना कि अनुस्वार हम कहाँ पर प्रयोग करते हैं। बेसिकली ये क्वेश्चन ये था कि अनुस्वार का प्रयोग आप कहाँ पर नहीं करते हैं। तो यहाँ पर पंचम जो वर्ण है, पंचम वर्ण में हम क्या करते हैं, अनुस्वार का प्रयोग करते हैं। अब ये पंचम वर्ण आपको पता होने चाहिए कि ये पंचम वर्ण क्या होते हैं। तो पंचम वर्ण में क्या क्या आता है, ये जो आपको बाकी के तीन दिए गए हैं, ड, य, ण, और उसमें न भी आता है, उसको पंचम वर्ण में जो है न भी आएगा, तो न और म दोनों आएंगे। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी थी, इसलिए ये क्वेश्चन आराम से हो सकता है जिसको ये बात पता है। विद्यार्थी इस क्वेश्चन में अभी भी डाउट है 62 नंबर में, इसे मैं अभी नहीं करवाऊंगी। 63 में भी डाउट है, आपके पास राइट आंसर है तो आप भेज सकते हैं। 64 देख लेते हैं, कौन सा शब्द विशेषण है? तो हमें बेसिकली विशेषण शब्द में विशेषण कहाँ पर विशेषता बताई जा रही है, विशेषण वही होता है जिसमें किसी चीज़ की क्या बताई जाती है, विशेषता। तो मिठास जो शब्द है, मीठे की यहाँ पर विशेषता है मिठास, तो यहाँ पर मिठास जो है विशेषण हो जाएगा। चलिए, कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है? तो 10 गुना यहाँ पे जो है सर्वनाम नहीं है। सर्वनाम क्या होते हैं? जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। सिर पर पांव रखकर भागना मुहावरे का अर्थ है तुरंत भाग जाना। दुर्व्यवहार शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? दुह हो जाएगा।
कौन सा शब्द विदेशी सोर्स का है? उलूक शब्द जो है विदेशी सोर्स का है। सामिष का विलोमार विलोम क्या होगा यहाँ पे? सामिष का आप देखेंगे निरामिष हो जाएगा। ठीक है विद्यार्थियों, थोड़ा सा देखें यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए निर्मिष भी लिखा गया है, लेकिन राइट आंसर निरामिष। ओके, चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं। अब्र का पर्यायवाची शब्द जो है, अब्र का अब्र किसे बोला जाता है बेसिकली? यहाँ पे आंसर हो जाएगा आकाश, आसमान को जो है अब्र बोला जाता है। वैसे बेसिकली जो है अब्र का पर्यायवाची जो है पानी भी होता है, आप इसको देख लेंगे एक बार। और यहाँ पर इसका राइट आंसर जो मुझे मिला है वो आकाश मिला है। कतिपय हिंदी व्याकरणों द्वारा संज्ञा प्रतिनिधि शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो यहाँ पर संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयुक्त होते हैं वो होते हैं सर्वनाम। ठीक है, किस शब्द में तदित प्रत्यय का योग है? तदित प्रत्यय का योग है तो आपको पता होना चाहिए कि तदित प्रत्यय क्या होता है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा लड़ाई। अब मैं बेसिकली आपको बताऊंगी कि तदित प्रत्यय क्या होता है। विद्यार्थियों, तदित प्रत्यय वो होता है जब संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण के स्थान, विशेषण इन तीनों के पीछे जब हम प्रत्यय जोड़ते हैं तो वो कहलाता है तदित प्रत्यय। इसके बहुत सारे भेद हैं। वीडियो में डिटेल में मैं जब आप लोगों को उपलब्ध करवाऊंगी, अगली तीसरी कक्षा में लेकर आऊंगी प्रत्यय से संबंधित वीडियो, तो उसमें मैं आपको और डिटेल से बताऊंगी। तो ये अभी के लिए आपको याद रखना है, जो संज्ञा होती है, सर्वनाम होता है, विशेषण होता है, इन तीनों में से कोई भी हो और उनके पीछे जो प्रत्यय लगता है उसको कह देते हैं हम तदित प्रत्यय। तो यहाँ पर लड़ना, लड़, लड़ना एक क्या है, उसका एक विशेषण है और उसमें प्रत्यय जुड़ गया आई, तो इसलिए यहाँ पर हो गया तदित प्रत्यय। ठीक है, हमें ये थोड़ा सा देखना होगा। कौन सा वाक्य शुद्ध है? परीक्षा का माध्यम अंग्रेजी नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर ये शुद्ध हो जाएगा। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध मंत्री परिषद बी हो जाएगा। माघ विरचित माघ की रचना पूछी गई है शिशुपाल वध, डी आंसर हो जाएगा। नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा के योग में प्रयुक्त कौन सी विभक्ति है? चतुर्थ विभक्ति है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, गणेशाय नमः लिखा जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ओम गणेशाय नमः, शिवाय नमः, तो जहाँ पर भी ये होगा गणेशाय नमः, शिवाय नमः, नमः स्वस्ति, तो यहाँ पर चतुर्थ विभक्ति हो जाती है। कौन सी रचना श्री हर्ष की नहीं है? हर्ष जी की रचना पूछिए तो शिशुपाल वध जो है श्री हर्ष की रचना नहीं है। चलिए नेक्स्ट हम बढ़ लेते हैं। ऋग्वेद का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऋग्वेद का जो है ऋग प्लस वेद होगा, सी आंसर हो जाएगा। गांव के दोनों रास्ते हैं का संस्कृत में सही अनुवाद क्या हो जाएगा? ग्राम, ग्रामस्य परितः मार्गणी संति, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। काव्य रचना की दृष्टि से महाकवि माघ किन तीन गुणों से विभूषित स्वीकार किए जाते हैं? मतलब माघ में जो है, महाकवि जो माघ है उसमें तीनों गुण माने जाते हैं, उपमा भी, अर्थ गौरव भी और पद लालित्य भी, ये तीनों से सुशोभित माने जाते हैं। कालिदास की किस रचना को दूत वाक्य के नाम से जाना जाता है? तो मेघदूत को, बादलों को दूत के रूप में यहाँ पर इस रचना में दिखाया गया है, तो इसलिए मेघदूत को दूत काव्य रचना भी कहा जाता है। चलिए, कौन सा संस्कृत वाक्य कारक प्रयोग की दृष्टि से अशुद्ध है? तो ये जो है विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर है ए। गम धातु का विधिलिंग प्रथम पुरुष एक वचन में सही रूप है, ये अपना संस्कृत से पूछा गया है तो गच्छेत हो जाएगा, इसमें प्रथम पुरुष भी पूछा गया है। षडानन का संधि विच्छेद क्या होगा? षट प्लस आनंद, सी आंसर हो जाएगा। मद माता में कौन सा समास होगा? मद माता में तत्पुरुष समास होगा, द्वंद्व नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर एक तो बीच में डैश भी नहीं लगा है और मद और माता एक दूसरे के विपरीत भी नहीं है, तो द्वंद्व समास वही होता है जहाँ दोनों प्रधान, जो पहला पद और दूसरा पद एक दूसरे के विपरीत होते हैं। तत्पुरुष समास मद में माता, जहाँ पर कारक लगा होता है वहाँ होता है तत्पुरुष समास। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए नेक्स्ट हम बढ़ लेते हैं जल्दी से। द्वंद्व समास की प्रमुख विशेषता आगे पूछ भी लिया है, जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों एक दूसरे के विपरीत होते हैं, ये भी आप लोगों को इसकी विशेषता याद रख लेनी है। कालिदास के नाटकों में स्त्रियों और निम्न श्रेणी के पात्र किस भाषा में बोलते हैं? बेसिकली वो प्राकृत भाषा में बोलते हैं। कौन? क्योंकि संस्कृत जो है विद्वानों की भाषा मानी जाती थी विद्यार्थियों, तो स्त्रियों और जो नीची जाति के लोग थे, लोगों को विद्वानों की श्रेणी में नहीं माना जाता था, इसलिए उनकी भाषा को कैसी दिखाया गया है? प्राकृत भाषा दिखाया गया है। और प्राकृत भाषा में ही हमारे जो महात्मा बुद्ध हैं उनका जो पाली और प्राकृत, जैसे महावीर जैन हैं उन्होंने प्राकृत भाषा का प्रयोग किया है, और जो हमारे बुद्ध हैं उन्होंने पाली भाषा का प्रयोग किया है, ताकि सभी वर्गों को वो एक साथ लेकर चल सकें। निम्न में से तो कौन सी रचना भवभूति की है? तो भवभूति की रचना है उत्तर रामचरित, इसको ध्यान रखना है, उत्तर रामचरित ए आंसर दिया है। पाणी पादम का विग्रह, पाणी चे पादम चे, ये हो जाएगा पाणी चे पादम चे। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ लेते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास प्रथमतः हिंदी शब्द सागर की भूमिका में किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ? तो हिंदी साहित्य का विकास, सी आंसर हो जाएगा इसका विद्यार्थियों, हिंदी साहित्य का विकास। निम्न में से कौन सी रचनाकार ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उत्तर मध्यकाल को क्या नाम दिया है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल नाम दिया है।
हिंदी के किस इतिहासकार के मत अनुसार शालिभद्र सूरी हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं? तो डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त जी को याद रखना है, शालिभद्र सूरी को उन्होंने हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है। कविता करके तुलसी न लसे, कविता लसी पा तुल, तुलसी की कला, यह प्रशंसात्मक उक्ति किसने लिखी है? तो ये किसने लिखी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध जी ने लिखी है। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ लेते हैं। आप देख सकते हैं लिटरेचर से भी किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए। तो आपको जब आप तैयारी करते हैं तो पंक्तियों पर ध्यान देना है, ग्रामर पोर्शन पर भी ध्यान देना है। ये नहीं कि आप केवल लिटरेचर ही पढ़ रहे हैं, व्याकरण खंड को आपने पूरा छोड़ दिया। आप देख सकते हैं व्याकरण खंड में उन्होंने विलोम, मुहावरे, पर्यायवाची शब्द और भी बहुत सारे, और संस्कृत का जो हिस्सा है उससे भी अनेक प्रश्न पूछे हुए हैं। तो हमें अपनी तैयारी को ओवरऑल लेकर चलना है। केशव कहीं ना जाए का कहिए पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो इनके जो है आंसर हो जाएगा डी, तुलसीदास जी हैं। सूरज किरण की छाव आंचलिक उपन्यास के लेखक कौन है? राजेंद्र अवस्थी जी हैं। इन्होंने गोंड जनजाति के जीवन पर इस उपन्यास को लिखा है। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये आंचलिक उपन्यास है विद्यार्थियों। आचार्य रामचंद्र शुक्ल प्रेम आख्यान परंपरा की पहली रचना किसको मानते हैं? जो कुतुबन की है, मृगावती। कौन सी रचना शिवदान सिंह चौहान की है? हिंदी साहित्य के 80 वर्ष, ये शिवदान सिंह चौहान जी ने लिखी है। राहुल बेल किस तरह की रचना है? तो राहुल बेल गद्य पद मिश्रित चंपू काव्य है। ये प्रश्न यूपी में पहले भी पूछा गया है। और ये किसकी है? रोड कवि की रचना है ये, ये भी याद रख लेना है। प्रसिद्ध समीक्षक रमेश कुंतल में कि उनकी किस कृति के लिए 2017 का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? तो वि-, विस्मित सरित सागर। देखो विद्यार्थियों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि करंट अफेयर, करंट अफेयर में एटलीस्ट आपको हिंदी साहित्य के अवार्ड तो पता ही होना चाहिए। जैसे यहाँ पर हिंदी साहित्य पूछ दिया है, पुराने भी पता होना चाहिए और लेटेस्ट भी पता होने चाहिए। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ था? ये नागपुर में हुआ था। चलिए जूही की कली, और यहाँ पर ये जो आंसर दिया गया है इसका ए आंसर हो जाएगा, राइट। यहाँ पर देख लेते हैं जूही की कली किसकी है? निराला जी की है। नौका विहार किसकी? सुमित्रानंद पंत की है। नदी के द्वीप किसकी है? आज्ञा की। और पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी जी की है। विष्णु प्रभाकर लिखित यात्रा वृत्तांत कौन सा है? ज्योति पुंज हिमालय। यात्रा वृत्तांत की मैंने कंप्लीट वीडियो आप लोगों को उपलब्ध करवाई है, लेकिन फिर भी मैं इस सीरीज में भी आप लोगों को महत्वपूर्ण रचनाओं की, यात्रा वृत्तांत की, आत्मकथा की, जीवनी की, इनसे संबंधित जो भी उत्तर प्रदेश में अभी तक प्रश्न पूछे गए हैं उसकी आप लोगों को वीडियो में, इस क्लास में, इस सीरीज में आप लोगों को उपलब्ध करवाऊंगी। तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी सीरीज़ को फॉलो ज़रूर करें। आपको हिंदी साहित्य में डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगी, आपको इस बार करना ही है।
आप तैयारी अच्छे से कीजिए, थोड़ी मेहनत हम आप लोगों के साथ कर रहे हैं और आप अपना सेल्फ स्टडी का एक टाइम बनाइए और आप जो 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 मैं आप लोगों को क्लासेस आपको दूंगी उस क्लास में आप यस ज़रूर लिखें ताकि आपको मुझे ये लगे कि आप लोग क्लास कर रहे हैं रेगुलरली और आगे हमें क्या-क्या सुधार करना है, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जिनकी आपको सबसे ज़्यादा आवश्यकता है, उस टॉपिक को मैं उपलब्ध करवाने की कोशिश करूँगी। महादेवी वर्मा द्वारा लिखित पथ के साथी में निम्नलिखित में से किस साहित्यकार का संस्मरण नहीं है? तो यहाँ पे अयोध्या सिंह उपाध्याय जी का नहीं है, डी आंसर हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल को केंद्र में रखकर लिखी गई पुस्तक व्योमकेश दरवेश के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक जी हैं विश्वनाथ त्रिपाठी जी। ये भी याद रखना है, व्योमकेश दरवेश किसके ऊपर लिखी गई है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। 2017 का ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछ लिया है जो कि कृष्णा सोबती को जी को भी मिला था। आप याद रखिएगा क्योंकि कृष्णा सोबती बहुत ही हिंदी में महत्वपूर्ण लेखिका हैं। मैं उनका आदर्श नहीं जो व्यथा न खोल सकेंगे, पूछेगा जग किंतु पिता का नाम न बोल सकेंगे, जिनका निखिल विश्व में कोई कहीं न अपना होगा, मन में लिए उमंग जिन्हें चिरकाल कल्पना होगा। दिनकर की किस रचना से है ये? रश्मि रथी से है। एक और द्रोणाचार्य किसकी नाट्यकृति है? शंकर शेष जी की है। यह निसंकोच कहा जा सकता है कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं। रामचंद्र शुक्ल जी ने किसके संबंध में कहे हैं? कबीरदास जी के लिए बोली है। हिंदी आलोचना में शुक्ल जी की चिंतात्मक मान्यताओं का सबसे पहले प्रबल समर्थन किसने किया था? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने किया था। आधुनिक एकांकी के जनक किसको माना जाता है? रामकुमार वर्मा को माना जाता है। और इनकी पहली मुझे बताइए एकांकी कौन सी है, वो भी आपसे पूछ सकता है। सूरदास प्रेमचंद की किस उपन्यास का पात्र है? ये रंगभूमि का है। रीतिकाल को अलंकृत काल किसने कहा है? मिश्र बंधुओं ने कहा है। किसने और क्या क्या बोला है ये वो भी आप याद कर लीजिएगा। मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, अगर तुम वास्तव में मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो हिंदवी में पूछो जिससे कि मैं कुछ अद्भुत बातें बता सकूँ। यह किसका कथन है? अमीर खुसरो जी का है। कौन सा स्वामी रामानंद का शिष्य नहीं है? तो नर हरियानंद जी जो है इनके शिष्य नहीं है, सी आंसर। गोद लिए हुलसे फिरे तुलसी सो सुत सोए पंक्ति का लेखक कौन सा भक्त कवि है? तो कौन सा भक्त कवि है? रहीम दास जी। रामकृष्ण परमहंस के जीवन को लक्ष्य करके लिखी गई पुस्तक हलचल के पंख के लेखक कौन है? हलचल के पंख आपको याद रखनी है, मोहन अवस्थी जी है। ये जो है जीवनी से संबंधित प्रश्न है। रेखाएं बोल उठी किसका रेखा चित्र है? ये रेखा चित्र है देवेंद्र सत्यार्थी जी का है। देवेंद्र जी की रेखाएं बोल उठी, इस तरीके से आप शॉर्टकट में याद कर सकते हैं। केवल छह निबंध लिखकर कौन प्रसिद्ध हो गए हैं? तो ये पूर्ण सिंह जी, केवल इन्होंने छह निबंध लिखे और हिंदी साहित्य में इन्होंने खूब ख्याति ली है। कविता मनुष्य की स्वार्थ संबंधों के संकुचित घेरे से ऊपर उठाती है, यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है।
चलिए आगे कुछ पंक्तियां दी हैं और उनके रचनाकार दिए हैं, तो उनसे संबंधित प्रश्न पूछा गया है। पहला देखेंगे, मोर पंखा सिर ऊपर राखियो, बहुत बार ये पंक्ति पूछी गई है, रसखान जी ने बोली है। बसों में अरे नैनन में नंदलाल, मीरा जी की है। भक्तन को कहा सीकरी सो काम, ये कुंभन दास जी की है। प्रीति कर दीनी गरे छुरी, ये सूरदास जी की है। तो ए आंसर हो जाएगा इसका। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं विद्यार्थियों, जयशंकर प्रसाद के किस नाटक में कार्नेलिया विदेशी पात्र है? तो चंद्रगुप्त नाटक में जो है कार्नेलिया विदेशी पात्र है। कौन सी रचना भिखारी दास की नहीं है? भाषा भूषण जो है इनकी नहीं है। बाकी आपको याद रख लेना है भिखारी दास की, इंपॉर्टेंट है सारी। रस सारांश, काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, सब इनकी रचनाएं हैं। सूरदास के विषय में कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर भी थोड़ा सा डाउट है विद्यार्थियों, लेकिन इसका राइट आंसर जो मुझे मिला है वो डी मिला है। तो मैं इस प्रश्न को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी में नहीं कहूँगी, आप इसको देख लीजिएगा अगर आपको कहीं से मिलता है, लेकिन जहाँ तक माना जाता है डी आंसर इसका राइट है। किसका संबंध सिद्ध साहित्य से नहीं है? गोपीचंद जी का सिद्ध साहित्य से नहीं है। बाकी सरहप्पा, कुकीरप्पा, शबरप्पा सिद्ध साहित्य से हैं। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाके ज्योति भरे दिन राती, ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है और बहुत बार पूछी गई है, रैदास जी की है। हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली, अतः रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से मानना चाहिए। यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। और इन्होंने जो है रीति ग्रंथ परंपरा जो चिंतामणि जी को ही इन्होंने रीतिकाल का आरंभ करता भी माना है। छार उठाए लीनी एक मुट्ठी, दीनी उड़ाए प्रेम थीमी झूठी, यह पंक्ति किससे ली गई है? पद्मावत से ली गई है। ये पद्मावत से तब ली गई है जब पद्मावती जो है अपनी बहुत सारी रानियों के साथ जौहर कर लेती है और जब वहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी पहुँचता है तो उसको केवल ऐसा माना जाता है पद्मावती की राख मिलती है और वो राख को उड़ाता है और बहुत ही दुखी हो जाता है वहाँ पे। लंका यात्रा का विवरण राहुल सांकृत्यायन जी ने, राहुल सांकृत्यायन जी ने सर्वाधिक यात्रा वृत्तांत लिखे हैं, इनके यात्रा वृत्तांत आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं विद्यार्थियों हम। ए और आर मतलब इसमें तर्क दिया गया है कौन सा सही है, तो इसका राइट आंसर जो है बी है विद्यार्थियों। सॉरी ये थोड़ा सा इसका ए सही है और आर गलत है। चलिए आगे देख ले कौन सा युगम सही है। टुकड़े टुकड़े दास्तान किसकी है? अमृतलाल नागर जी की है। संकलन त्रय के अंतर्गत कौन सा तत्व शामिल नहीं है? तो गीत नहीं है। स्थान, काल, घटना ये सब संकलन त्रय के अंतर्गत आते हैं। भाषा की समाज शक्ति और कल्पना का समाहार शक्ति का सर्वाधिक प्रयोग निम्नलिखित किस कवि ने किया है? तो ये किया है बिहारी जी ने। ए आंसर हो जाएगा। कबीर के बीजक पर रची गई तिरजा टीका किसकी है? पूरनदास जी की है। अर्धनारीश्वर किसका है निबंध है ये? रामधारी सिंह दिनकर है। सीट नंबर छः ममता कालिया का कहानी संग्रह है। नाथ संप्रदाय में हठ योग का क्या अर्थ है? हा का अर्थ है सूर्य और ठा का अर्थ है चंद्र, और दोनों का आ, क्या हो जाएगा? योग हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट में से कौन सा सुमेलित सही नहीं है? विद्यापति ने पदावली लिखी है, नाभादास ने भक्तमाल लिखी है, सुंदरदास ने सुंदर विलास, नंददास ने यमुनाष्टक नहीं लिखी है। तो यमुनाष्टक किसकी है ये कमेंट बॉक्स में मुझे आप बताएंगे। कौन सी कहानी संग्रह नासिरा शर्मा का है? पत्थर गली जो है इनका कहानी संग्रह इनका है। किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है? कविता के नए प्रतिमान के रामविलास शर्मा नहीं है। आत्मनिरीक्षण किसकी है? किसकी आत्मकथा है? सेठ गोविंद दास की है, जो 1958 में लिखी गई थी। प्रेमचंद की जीवनी कलम का मजदूर के रचनाकार कौन है? मोहन मदन गोपाल जी हैं। देखिए कलम का सिपाही, कलम का मजदूर, अलग अलग इनकी पत्नी शिवरानी देवी जी ने भी इनके ऊपर एक जीवनी लिखी हुई है, इनके पुत्र ने भी लिखी है। तो आपको तीनों चारों कविताएं, इनकी तीनों रचनाएं चारों याद रखनी है। चलिए आगे देख लेते हैं विद्यार्थियों, ये आज की वीडियो के लास्ट प्रश्न होंगे हमारे। भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित न होने पर भी कबीर की उक्तियों में कहीं कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार आ जाता है। प्रतिभा उनमें प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं है। देखिए कबीर से संबंधित और आचार्य रामचंद्र शुक्ल की तो कितनी ही पंक्तियां आप लोगों से पूछ ली गई हैं। तो हिंदी साहित्य में आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर रामविलास शर्मा, इनको आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। इन आलोचकों को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है, इनसे संबंधित सारी महत्वपूर्ण पंक्तियां। रामायण महानाटक के लेखक कौन है? प्राणचंद चौहान जी हैं। यहाँ पर देखेंगे काल कर्म अनुसार हमें लगानी है, तो इसका राइट आंसर है सी। सबसे पहले दो एक चार तीन। तुलसीदास ने रामचरित की रचना की सबसे पहले, फिर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, जयशंकर प्रसाद ने कामायनी लिखी और अज्ञेय द्वारा तार सप्तक का प्रकाशन, सबसे अंत में तार सप्तक का प्रकाशन आ जाएगा। गिरा हो जाती है संयन नयन करते हुए नीरव भाषण जैसे विरोधाभासी चमत्कार का सौंदर्य किसकी कविता में प्राप्त है? पंत जी की। कबीर ने जिस प्रकार एक निराकार ईश्वर के लिए भारतीय वेदांत का पल्ला पकड़ा, उसी प्रकार उस निराकार ईश्वर की भक्ति के लिए सूफियों का प्रेम तत्व लिया और अपनी निर्गुण धूमधाम से निकाला। यह कथन किसका है? तो ये जो कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। प्रवासी के गीत के रचनाकार हैं नरेंद्र शर्मा जी हैं। इसको विद्यार्थियों तरीके से याद कर लीजिएगा। जैसे मैंने इसको जब याद किया था, जब मैं एग्ज़ाम दे रही थी टीचिंग के, तो मेरा एक भाई है जो डेनमार्क में रहता है, ठीक है, तो नरेंद्र, तो वो अब इंडिया में जब भी आता है तो उसको मैं प्रवासी ही बोलती हूँ कि अब तो तुम प्रवासी हो गए हो। तो आप इस तरीके से कुछ शॉर्टकट से याद रख सकते हो। कौन सा कथन असत्य है? कौन तू फुलवा बिननहारी विवेकी राय का निबंध है, ये गलत है, बाकी सब सही दिए गए हैं। मगही किस उपभाषा की बोली है? तो मगही जो है बिहारी की है। मगही, मैथिली और भोजपुरी ये सारी किसकी हैं?
बिहारी की है। तो ये आपको याद रखना है विद्यार्थियों। अभी भी आपको कुछ प्रश्नों में यदि डाउट है या कोई प्रश्न आपका रह गया, आपको लगता है कि आपके अनुसार ये इसका उत्तर होना चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम तीसरी कक्षा में अब हम आप लोगों का व्याकरण खंड में आप लोगों को शुरू करूंगी, लेकिन ये नहीं है विद्यार्थियों की केवल व्याकरण खंड ही शुरू करूंगी। हम साथ साथ क्या करेंगे, व्याकरण खंड साथ साथ हम लिटरेचर भी करेंगे। तो आप हमारी वीडियोस को फॉलो करते रहिए। चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से करें। इस बार आपको एलटी ग्रेड में सिलेक्शन लेना ही लेना है। बहुत ही अच्छी नौकरी है टीचिंग की, बहुत अच्छी सैलरी है। सेवन्थ पे कमीशन के बाद तो आप सभी जानते ही हैं। और यही तैयारी आपकी केंद्रीय विद्यालय में, नवोदय विद्यालय में, आपकी pgt में का तैयारी आपके बिल्कुल काम आएगी। कहीं भी ऐसा नहीं है कि ये तैयारी आपकी वेस्ट होगी। तो आप एक साथ कम से कम, क्योंकि kvs की वैकेंसी भी आपको देखने को मिल सकती है, नवोदय की भी मिल सकती है और यूपी की तो आ ही सकती है। तो तीन तीन तैयारी, मतलब आपके साथ में तीन तीन एग्जाम होंगे, तैयारी का पैटर्न सेम रहेगा। तो भरपूर फ़ायदा उठाइए, पूरा मन लगा के, पूरी जोश से आप तैयारी कीजिए और हमारे साथ भी बने रहिए। मिलते हैं विद्यार्थियों अगली वीडियो में कुछ नए के साथ। कक्षा तीन भी आपकी जल्दी ही होगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।